सबसे पहले शुरुआत करते हैं दक्षिण भारत के क्षेत्रों से ही, जहां पर मॉनसून का इंतजार भी हो रहा है और जहां पर एक्टिविटी भी इस समय काफ़ी ज़्यादा हो रही है या होने वाली है। तो यहां पर केरल और तमिलनाडु तथा कर्नाटक के दक्षिणी आंतरिक इलाकों पर आप देखें तो कई जगहों पर बादल नज़र आ रहे हैं और ये बादल कुछ इलाकों में यहाँ पर बारिश भी दे सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी अच्छी मॉइस्चर की पहुँच यहाँ पर है और इसी वजह से उम्मीद कर सकते हैं हवाओं के साथ दक्षिणी आंतरिक कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु के लगभग सभी क्षेत्रों में इंटीरियर पार्ट्स में कुछ जगहों पर ज़्यादा एक्टिविटी नहीं नजर आ रही, लेकिन कोस्टल पार्ट्स और north interior parts of Tamil Nadu will remain very cloudy और यहाँ पर कई इलाकों में लाइट टू मॉडरेट रेन के साथ कुछ स्थानों पर भारी वर्षा भी हो सकती है। त्रिवेंद्रम, कोचीन, बेंगलुरु, चेन्नई और साथ ही साथ मदुरई, तिरुचिरापल्ली, साथ ही पुदुचेरी में भी संभावना बारिश की दिखाई दे रही है। इसके अलावा अगर हम अन्य पार्ट्स की बात करें तो लक्षद्वीप में भी काफ़ी ज़्यादा बारिश की संभावना है और अगर दक्षिणी भारत के क्षेत्रों में उत्तरी इलाके देखें जिसमें कर्नाटक का उत्तरी आंतरिक हिस्सा, तेलंगाना, यहाँ पर ड्राई वेदर नज़र आ रहा है। यहाँ पर एक्टिविटी अभी फिलहाल नहीं होने वाली है, लेकिन आंध्र प्रदेश के रायलसीमा और उत्तरी तटीय इलाकों में फिलहाल कुछ स्थानों पर वर्षा होने की संभावनाएं हैं और ये संभावनाएं बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन निश्चित रूप से विशाखापत्तनम और कलिंगापट्टनम से लेकर नेल्लोर के बीच में कोस्टल पार्ट्स में लाइट रेन की ज़रूर नज़र आ रही हैं। और अगर अब आगे बढ़ते हुए और चलते हैं सेंट्रल पार्ट्स की तरफ, जिसमें ओडिशा से लेकर गुजरात का हिस्सा शामिल है, तो यहाँ पर आप देखें ओडिशा के तमाम इलाकों में दक्षिणी भागों में बारिश होने की संभावनाएं रहेंगी और ओडिशा में प्री मानसून सीजन में भले ही बारिश कम हुई है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से लगातार साउदर्न पार्ट्स ऑफ ओडिशा यहाँ पर लगातार बारिश वाला बना हुआ है और कुछ कुछ जगहों पर मध्यम से तेज़ बौछारें भी गिर रही हैं, लेकिन ज़्यादातर जगहों पर लाइट रेन हो रही है फिलहाल। छत्तीसगढ़ में मेनली ड्राई वेदर है, लेकिन अंबिकापुर से लेकर यानी उत्तरी इलाकों से लेकर अंबिकापुर, बिलासपुर और मध्य में राजधानी रायपुर और दक्षिण में सुकमा, दंतेवाड़ा, बीजापुर, नारायणपुर, कोंडागांव, कहीं पर भी वर्षा हो सकती है। मिक्सिंग हवाओं की यहाँ पर रहेगी, बादल आते जाते रहेंगे, कुछ इलाकों में बारिश हो सकती है। मध्य प्रदेश के उत्तर पूर्वी जिलों में यानी रीवा और उमरिया, सिंगरौली के बीच में कहीं कहीं पर हवाएं ऐसी आ सकती हैं जो बारिश दे सकती हैं, जबकि मध्य के मध्य से लेकर पश्चिमी हिस्सों में ग्वालियर समेत भोपाल, विदिशा, उज्जैन, इंदौर, रतलाम सभी जगहों पर ड्राई वेदर रहेगा। इधर गुजरात के तमाम इलाकों में भी शुष्क मौसम एक्सपेक्टेड है, चाहे वो सौराष्ट्र का हिस्सा हो या फिर कच्छ और पूर्वी रीजन, सभी जगहों पर ड्राई वेदर। लेकिन आपको बता दें कि सूरत, वलसाड़, नवसारी के बीच में जो यहाँ पर दक्षिणी और दक्षिण पूर्वी हिस्सा है, इन भागों में कहीं कहीं पर वर्षा की संभावनाएं बन सकती हैं। साथ ही साथ दहानू और मुंबई से लेकर रत्नागिरी, रत्नागिरी, रायगढ़, सिंधुदुर्ग के अलावा गोवा के बीच में यहाँ पर मॉडल नहीं दिखा रहा है, लेकिन अनुमान यह है कि थोड़े बहुत बादल यहाँ पर रहेंगे मॉइस्चर होने के कारण, और बादल जब रहेंगे तो बारिश भी हो सकती है और इंटेंसिटी बारिश की बहुत लाइट हो सकती है, जो कि आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी को परेशान या प्रभावित करने वाली फिलहाल नहीं होगी। इसके अलावा सौराष्ट्र के भी कुछ इलाकों में ये जो कोस्टल पार्ट है, सोमनाथ, वेरावल और राजकोट, जामनगर का, इन भागों में भी कहीं कहीं पर वर्षा की संभावना दिखाई दे रही है। हालाँकि बारिश यहाँ पर बहुत ज़्यादा नहीं होगी। इसके बाद हम चलते हैं पूरब की तरफ, पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल की गंगीय क्षेत्रों की बात करते हैं। तो यहाँ पर आपको बताएँ, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल के क्षेत्रों में ड्राई वेदर एक्सपेक्टेड है। हालाँकि इंटेंसिटी, हालाँकि लाइट इंटेंसिटी में या बूंदाबांदी वाली स्पेल बारिश का जो है आंधी के साथ यहाँ पर देखने को मिल सकता है, चाहे वो बिहार हो या फिर झारखंड या गंगीय पश्चिम बंगाल, क्योंकि ये जो मौसम है इस समय मॉइस्चर अगर कहीं से भी उठकर आ रहा है हवाओं के ज़रिए, बहुत ज़्यादा भले ज़्यादा मात्रा में नहीं आ रहा है, लेकिन तापमान जब बढ़ता है, सूरज की गर्मी जब लगातार दोपहर में अपने चरम पर पहुंच जाती है, तो इस तरह से मॉइस्चर वाली हवाओं की घुसपैठ यहाँ पर बादलों को डेवलप कर सकती है। तो ऐसे में यहाँ पर किसी भी रीजन में आप रूल आउट नहीं कर सकते, चाहे वो सिवान गोपालगंज का रीजन हो, दरभंगा या पटना गया का हो, या भागलपुर और किशनगंज का हो। इसी तरह से झारखंड में दुमका से लेकर रांची, डालचंद डाल्टनगंज, देवघर और जमशेदपुर, कहीं पर भी। और सेम कंडीशन रहती है कोलकाता, अलीपुरद्वार, दीघा से लेकर मध्य क्षेत्रों में मिदनापुर, तमाम जगहों पर प्री मानसून की गतिविधियों की। और पूर्वोत्तर भारत के क्षेत्रों में काफ़ी ज़्यादा बारिश लगातार हो रही है और अभी भी अनुमान यह है कि मेघालय, असम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और अरुणाचल में कई जगहों पर रुक रुक कर बौछारें गिर सकती हैं। इसके बाद हम चलते हैं उत्तर भारत की तरफ। यहाँ पूर्वी उत्तर प्रदेश से लेकर पूर्वी उत्तर प्रदेश में आप देखिए सिचुएशन थोड़ी सी चेंज हो रही है और यहाँ कुछ इलाकों में बारिश की गतिविधियाँ हो सकती हैं और बारिश की गतिविधियाँ बहुत ज़्यादा भले नहीं होंगी, लेकिन गोरखपुर हो या फिर वाराणसी और प्रयागराज का रीजन, साथ ही साथ अयोध्या, लखनऊ, कानपुर का, इन भागों में कुछ स्थानों पर वर्षा की संभावना दिखाई दे रही है और यही कंडीशन नज़र आ रही है सेंट्रल पार्ट से लेकर पश्चिम में अलीगढ़, आगरा, मथुरा, बरेली और शाहजहांपुर के बीच में, एटा, इटावा और मैनपुरी में भी, लेकिन बहुत ज़्यादा इंटेंस एक्टिविटी नहीं होगी, लाइट रेन की संभावना रहेगी। और आपको बता दें कि दिल्ली, उत्तरी हरियाणा और उत्तरी पंजाब के क्षेत्रों में भी इस तरह की सिचुएशन बन सकती है, लेकिन पर्वतीय क्षेत्रों में उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में कुछ स्थानों पर काफ़ी ठीक ठाक वर्षा होने की संभावना है। उत्तरकाशी, चमोली, गंगोत्री, यमुनोत्री और केदारनाथ, बद्रीनाथ से लेकर उत्तरकाशी के बीच में कहीं के पर वर्षा हो सकती है और हिमाचल में लाहौल स्पीति, कुल्लू मनाली के बीच में कुछ जगहों पर, साथ ही धर्मशाला, डलहौजी में भी कुछ इलाकों में हल्की वर्षा होने की संभावना है। जम्मू कश्मीर में श्रीनगर से लेकर जम्मू के बीच में गुलमर्ग, कुलगाम, काजीगुंड, पहलगाम सभी जगहों पर ड्राई वेदर। लद्दाख में भी शुष्क मौसम, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद में भी शुष्क मौसम रहेगा। पंजाब के दक्षिणी भागों में, दक्षिणी हरियाणा के अधिकांश इलाकों में और राजस्थान के लगभग सभी क्षेत्रों में पश्चिमी दिशा की शुष्क और बेहद गर्म हवाएं चलेंगी। ये गर्म होने के कारण और शुष्क होने के कारण यहाँ पर तापमान को ऊपर ले जाएंगी और मौसम काफ़ी गर्म हो जाएगा। और ऑलरेडी यहाँ पर टेम्परेचर आज भी बढ़ेगा, कल भी और बढ़ेगा, तो गर्मी फिर से असहनीय हो सकती है। फिलहाल देश भर के मौसम पूर्वानुमान के इस बुलेटिन में इतना ही।